गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है आप सब तो पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे, क्योंकि अब आप लोगों का पीरियोडिक टेस्ट टू आने वाला है जनवरी में, आफ्टर विंटर वेकेशन, है ना? सो लेट्स बिगिन, देखते हैं आज हम लोग क्या करने वाले हैं। बच्चों, हम लोगों ने लेसन नंबर टेन कंप्लीट कर लिया है और कुछ ग्रामर पोर्शन भी देखा उसका। आज हम लोग नया लेसन शुरू करते हैं, ठीक है? तो ये क्या है बच्चों, आप पहचान सकते हो इसको? आज हम लोग लेसन नंबर इलेवन koyal करेंगे, जो एक कविता है और इसे बहुत ही महान कवित्री, हाँ मैं उन्हें महान ही कहूँगी, वो बहुत ही महान कवित्री हैं, उन्होंने लिखा है। उनका नाम है सुभद्रा कुमारी चौहान। तो आज का हमारा लर्निंग आउटकम है बच्चों, आज मैं पोएम को एक्सप्लेन करूँगी और कुछ कठिन शब्द के अर्थ बताऊँगी, ठीक है? तो आगे बढ़ती हूँ। आज हम लोग इस पोएम का फर्स्ट थ्री पैराग्राफ्स करेंगे, ठीक है? पूरे पोएम कंप्लीट नहीं हो सकते एक क्लास में, तो आज ही हम लोग फर्स्ट थ्री पैराग्राफ करेंगे बच्चों। तो ये एक koyal है, ये देखने में थोड़ा थोड़ा ना कौवा जैसा जैसी लग रही है, लेकिन ये है नहीं, ये है koyal। इसका आप देखो, इसका शरीर का हर पार्ट काला है, सिर्फ बीक और आईज ही इसके डिफरेंट कलर के हैं, अदरवाइज ये काली है, ठीक है ना? तो कवित्री क्या कह रही है इसके बारे में जरा देखते हैं। देखो koyal काली है, आप लोग मेरे साथ बोलना, मैं थोड़ा थोड़ा रुकूँगी, ठीक है? हर एक लाइन के बाद मैं थोड़ा सा पॉज दूँगी और आप लोग बोलना मेरे साथ, ठीक है? तभी आप लोग पोएम रिसाइट अच्छे से कर पाओगे, ठीक है? देखो koyal काली है, पर मीठी है इसकी बोली, इसने ही तो कूक कूक कर आमों में मिश्री घोली। कितना खूबसूरत तरीके से कवित्री ने लिखा है, मतलब उनका इमेजिनेशन पावर देखो, उन्होंने कितने अच्छे से उसको कोरिलेट किया है koyal की आवाज को, ठीक है? वो भी हम लोग देखते हैं कैसे किया है। देखो koyal काली है, koyal का रंग तो काला है, जनरली काले को लोग कम पसंद करते हैं, गोरे को ज्यादा पसंद करते हैं, ऐसा होता है। तो काली तो है koyal, लेकिन पर मीठी है इसकी बोली, परंतु इसका जो आवाज है, ठीक है, वो काफी मीठा है। कौवा और koyal दोनों एक जैसा दिखता है, लेकिन कौवा का आवाज कितना कर्कश होता है, वो इरिटेटिंग होता है, लेकिन वही koyal अगर बोलती है तो बहुत मधुर लगता है, है ना? इसने ही तो कूक कूक कर, इसने ही तो कूक कूक कर, कूक कूक कर मतलब है जब koyal बोलती है ना तो कू कू ऐसा आवाज सुनाई देता है, तो उसकी आवाज को हम कहते हैं कूक कूक, ठीक है। koyal इसने ही तो कूक कूक कर आमों में मिश्री घोली, है ना। ये koyal है और इसकी आवाज इतनी मीठी है, इतनी मीठी है कि ये एक, मैं नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ बढ़ूँगी तो आप लोगों को इस लाइन का मतलब बहुत अच्छे से समझ में आएगा। आमों में मिश्री घोली, koyal ने आमों में भी मिश्री घोल दी है, मतलब आमों, आम के स्वाद को भी मीठा बना दिया है अपनी आवाज की वजह से। ये देखो, ये आम का वृक्ष है, आम का पेड़ है, हम्म, और ये koyal है। इसकी आवाज इतनी मधुर है कि ये जब ये आम में जब जा रहा है तो वो मीठा हो जा रहा है। ये कवि कवित्री का कल्पना है, एक्चुअल में ऐसा नहीं है। आम का स्वाद तो मीठा ही होता है, लेकिन कवित्री अपनी कल्पना से ये बोलना चाह रही हैं। उनकी कल्पना शक्ति इतनी स्ट्रांग है, उन्होंने koyal की आवाज़ को, उसके मधुर मीठी आवाज़ को आम के मीठेपन से कोरिलेट किया है, है ना। और उन्होंने बोला है कि koyal की आवाज़ इतनी मधुर है कि वो आमों में भी मिश्री घोल दी है, ठीक है। अब देखो कवित्री क्या कहती है, koyal koyal सच बतलाओ, क्या संदेशा लाई हो, बहुत दिनों के बाद आज फिर इस डाली पर आई हो। आप लोग मेरे साथ बोलो, koyal koyal सच बतलाओ, क्या संदेशा लाई हो, बहुत दिनों के बाद आज फिर इस डाली पर आई हो। हम्म, तो कवित्री पूछ रही है, किससे पूछ रही है? koyal से पूछ रही है कि तुम क्या संदेशा लेकर आई हो। हाँ, ये जो है ये आम की डाली पर koyal बैठी है, ठीक है। ये koyal आम की डाली पर देखो बैठी हुई है, मैंने इसको koyal को आम की डाली पे बिठा भी दिया। तो koyal से पूछ रही है, कौन पूछ रही है? कवित्री पूछ रही है, सुभद्रा कुमारी चौहान। आप लोग इस कवित्री का नाम, इस पोएटेस का नाम बहुत अच्छे से लर्न कर लेना, ठीक है। तो koyal से पूछ रही है कि तुम सच सच बतलाओ, झूठ नहीं बोलना, तुम क्या मैसेज लेकर आई हो। संदेशा मीन्स होता है बच्चों मैसेज। तुम कौन सा मैसेज लेकर आई हो, क्या संदेशा लेकर आई हो, बहुत दिनों के बाद आज फिर इस डाली पर आई हो। हम्म, क्योंकि koyal जो है वो आम की डाली पर कब आती है? जब आम के पेड़ में फल लग जाते हैं, छोटे-छोटे फल लगने शुरू हो जाते हैं, अब वो मीठे भी हो जाते हैं।
तो उस वक्त जो है koyal आम की डाली पर आई है और कवित्री पूछ रही कि तुम क्या मैसेज लेकर आई हो, क्योंकि वो बोल रही है ना कुछ। जब हम बोलते हैं कुछ तो कुछ अपनी बात दूसरों से कहते हैं, तो वो, वो पूछ रही हैं कवित्री, किससे पूछ रही है? koyal से पूछ रही है कि तुम क्या संदेशा लेकर आई हो, क्या मैसेज लेकर आई हो औरों के लिए, क्योंकि वो इतनी मीठी आवाज में बोल रही है, वो कवित्री को बहुत ज्यादा वो प्रेरित कर रहा है उसका आवाज, है ना, मंत्रमुग्ध हो गई है उसकी आवाज से, वो मेस्मराइज्ड हो गई हैं। उनको लग रहा है कि अरे इतना, इतनी अच्छी आवाज है, जरूर कुछ ये बात कहना चाह रही है जो हमें समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो koyal koyal सच बतलाओ, क्या संदेशा लाई हो, तुम आज इतने दिनों के बाद आई हो, फिर इस डाली पर इतने दिनों के बाद, इतने दिनों के बाद क्यों आई हो, हमेशा तो नहीं आती हो, इतने दिनों के बाद क्यों आई हो। अब देखते हैं, अब देखो इस koyal से पूछ रही है कवित्री, क्या गाती हो किसे बुलाती। आप लोग मेरे साथ बोलो, क्या गाती हो किसे बुलाती, बतला दो koyal रानी, प्यासी धरती देख मांगती, हो क्या मेघों से पानी। कितना खूबसूरत वर्णन, कितना खूबसूरती से अ, अ, पूछ रही है कवित्री, तुम क्या गा रही हो, किसको बुला रही हो, तुम koyal बत-, बतला दो koyal रानी। koyal रानी से बोल रही कि तुम बताओ मुझे, कहो तुम किसको बुला रही हो, क्या गा रही हो, प्यासी धरती देख मांगती, हो क्या मेघों से पानी। देखो जब पेड़ में आम के फल लगते हैं तो आप लोग ध्यान दिए हो कि वो गर्मी का मौसम होता है, गर्मी का मौसम होता है ना, पूरी धरती सूखी हुई होती है, लेकिन आम के वृक्ष में पे-, फल लगा रहता है। तो उस समय koyal आकर आम के वृक्ष पे बैठी है, ये आम का वृक्ष है, हम्म, और धरती देखो एकदम सूखा हुआ है, बिल्कुल पानी कहीं नजर नहीं आ रहा है, लेकिन इसमें फल लगा हुआ है। ध्यान से देखोगे तो इसमें तो फल लगा हुआ है ना, इसमें देखो फल लगे हुए हैं, बहुत सारे फल लगे हुए हैं, है ना। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, ये देखो ये फल लगे हुए हैं, इधर फल लगे हुए हैं, ढेर सारे हैं, अनगिनत फल लगे हुए हैं। लेकिन ये जो धरती है वो प्यासी है, मतलब सूखी हुई है। यहाँ पे प्यासी का मतलब है सूखा हुआ होना, थर्स्टी कहते हैं, प्यास लगती है तो बोलते हैं ना मैं बहुत प्यासा हूँ, मैं I am feeling thirsty, ऐसा बोलते हो ना आप लोग। तो प्यासी धरती देख मांगती, क्योंकि धरती पूरी सूखी हुई है, ऑब्वियसली वो प्यासी होगी। तो हो क्या प्यासी धरती देख मांगती, हो क्या मेघों से पानी, क्योंकि धरती प्यासी है तो तुम मेघों से पानी, यानी कि मेघ मतलब होता है बादल, तुम मेघों से पानी मांग रही हो क्या धरती के लिए।
तुम यही शायद बोल रही हो। ठीक है, इस पोएम में तो कवित्री ने बहुत ही सिंपल सिंपल वर्ड का यूज़ किया है, जो कि बहुत आसानी से समझा जा सकता है। अब देखो, ये koyal आम के वृक्ष पर बैठी है, ये धरती सूखी हुई है और कवित्री को लग रहा है कि ये सूखी हुई धरती के लिए, ये देखो सूखी हुई धरती है, यहाँ पे पानी दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है। तो कवित्री को लग रहा है कि इतनी धरती सूखी हुई है, ये ग्रीष्म ऋतु है, ये गर्मी का मौसम है, तो शायद koyal कूक कूक कर मेघों को आवाज दे रही है, मेघों को, बादलों को आवाज दे रही है कि तुम इस धरती पे पानी को बरसाओ, मतलब पानी लाओ। तो धरती पर पानी बरसाने के लिए मेघों को रिक्वेस्ट कर रही होगी। तो ऐसा कवित्री को लग रहा है। तो बच्चों, आज मैं यहीं तक एक्सप्लेन करूंगी। कुछ वर्ड मीनिंग मैंने गूगल क्लासरूम में दे दिया है, आप लोग उसको अच्छे से अपनी कॉपी में लिखोगे, ये आप लोगों का होमवर्क होगा। ठीक है बच्चों, तो आप लोगों के लिए भी कुछ क्वेश्चंस है। koyal कूक कूक कर क्या कहती होगी, आपको बताना है। कवित्री के हिसाब से तो, कवित्री के अकॉर्डिंगली तो koyal मेघों से पानी मांग रही है, हम्म, या koyal अपनी मीठी आवाज को आम में मीठापन डाल रही है, ठीक है ना। तो कविता का एक नया शीर्षक बताना है आपको, मतलब एक टाइटल भी बताना है। ये दो क्वेश्चंस आप लोगों के लिए है बच्चों। और कुछ वर्ड मीनिंग्स है आपके बुक में, पेज नंबर 35 और 36 पे दिए हुए हैं, उसे आप लोगों को अपनी कॉपी में अच्छे से लिखना। बहुत ही नंबर ऑफ वर्ड्स बहुत ही कम है, 10 टू 15 वर्ड्स होंगे, वो आप लोगों अपनी कॉपी में लिखो और कुछ उसका इंग्लिश मीनिंग होगा वो भी लिखोगे और लर्न भी कर लेना। That's all for today's class children. Have a nice day. Thank you very much. Bye.